आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
देखो इस क्वेश्चन में मुझे क्या बोला है, that state Hooke's law. तो देखो मुझे Hooke's law के बारे में बताना है। तो देखो Hooke's law क्या है कि हमारे एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक, इन्होंने 1660 में एक लॉ दिया था, लॉ ऑफ इलास्टिसिटी। ठीक है, एक लॉ दिया था लॉ ऑफ इलास्टिसिटी। तो उसके अकॉर्डिंग क्या था कि फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल एक वायर है मेरे पास, ठीक है, इस वायर के अक्रॉस में फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है, इस वायर के अक्रॉस में फोर्स लगा रहा हूँ, इस वायर का क्रॉस सेक्शनल एरिया है ए और लेंथ है इसकी एल। ठीक है, तो उन्होंने ये लॉ दिया था कि जो स्ट्रेस जनरेट होगा इस वायर में, स्ट्रेस वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा स्ट्रेन के। ठीक है, स्ट्रेस क्या होता है हमारा, फोर्स पर यूनिट एरिया। ठीक है, जो फोर्स हम लगा रहे हैं एफ पर यूनिट एरिया, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा स्ट्रेन के। स्ट्रेन क्या होता है, change in length per unit length. ठीक है, यानी कि जब इस फोर्स को लगाने की वजह से जो इसकी लेंथ में इंक्रीज होगा, फोर्स हम लगा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है स्ट्रेच होगा, तो इसकी लेंथ में जो इंक्रीज होगा वो है delta L divided by L. तो ये था हमारा लॉ ऑफ इलास्टिसिटी, या मैं बोल सकता हूँ Hooke's law. ठीक है, तो Hooke's law हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि the strain produced in a solid, okay, uh, is proportional to the applied stress, is proportional to the applied stress. ठीक है, यानी कि स्टेटमेंट का मतलब क्या हुआ, the strain produced in a solid, किसी सॉलिड में जो स्ट्रेन प्रोड्यूस होता है यानी कि उसकी लेंथ में जो चेंज होता है पर यूनिट लेंथ, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अप्लाइड स्ट्रेस के, यानी कि कितनी फोर्स पर यूनिट एरिया में लगा रहा हूँ, जितना ज़्यादा फोर्स पर यूनिट एरिया लगाऊँगा उतनी ज़्यादा उसमें लेंथ में इंक्रीज होगा। ठीक है, यहाँ पे एक और क्या बात होती है कि up to the elastic limit या विद इन द इलास्टिक लिमिट। अब इस बात का मतलब क्या है ये हम देखते हैं कि ये बोल रहा है कि ये जो प्रोपोर्शनलिटी है ये कब तक रहेगी, ये तब तक रहेगी जब तक कि वो ऑब्जेक्ट हमारा इलास्टिक लिमिट के अंदर हम उसको स्ट्रेच कर रहे हैं। इलास्टिक लिमिट क्या होगी कि देखो अगर इस वायर को मैं स्ट्रेच कर रहा हूँ, फोर्स लगा रहा हूँ, तो ये स्ट्रेच हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा मैंने स्ट्रेच किया और जब रिलीज़ करूँगा तो ये वापस अपनी शेप को रीगेन कर लेगा। ठीक है, मैं इसको स्ट्रेच करूँगा और जब रिलीज़ करूँगा तो ये रीगेन कर लेगा इसकी शेप को। ठीक है, थोड़ा और ज़्यादा स्ट्रेच करूँगा फिर रिलीज़ करूँगा तो रीगेन कर लेगा, लेकिन एक लिमिट होगी। ठीक है, उस लिमिट से आगे जब मैं इसको स्ट्रेच करूँगा तो ये वापस अपनी शेप रीगेन नहीं कर पाएगा।
ठीक है, उस एक पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा अगर मैं इसको खींच दूंगा तो ये वापस अपनी शेप रीगेन नहीं कर पाएगा, इसमें कुछ ना कुछ एक परमानेंट डिफॉर्मेशन रह जाएगा, कुछ ना कुछ इसकी लेंथ पहले से ज़्यादा जो ओरिजिनल लेंथ थी उससे ज़्यादा एलोंगेट रह जाएगी। ठीक है, तो वो जो लिमिट जहाँ तक कि मैं इसको स्ट्रेच करूँ और ये वापस अपनी शेप रीगेन कर ले, उसको हम बोलते हैं इलास्टिक लिमिट। ठीक है, तो हमारा Hooke\'s law क्या हो गया कि जो भी हमारा सॉलिड ऑब्जेक्ट है उसमें अगर इलास्टिक लिमिट से अंदर अंदर मैं बात करूं up to the elastic limit जो कि अभी हमने डिस्कस करी, तो उसमें उस सॉलिड ऑब्जेक्ट में जो भी स्ट्रेन प्रोड्यूस होगा वो हमारे अप्लाइड स्ट्रेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, ये हो गया हमारा Hooke\'s law. तो होप आप लोगों को क्लियरली समझ आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।